ससिकार दर्शकु मैं डॉक्टर सुमिता सोफत बांचपन विशेश शग्या अपने यूट्यूब चैनल विच त्वड़ा स्वागत कर दिया आज अपगल करांगे कि बांचपन दी समस्या की हुंदी है ते केड़े पेशन्ट्स नूँ टेस्ट्यूब बेवी दी जुरूरत अपटेस्ट्यूब बेवी दा कामयाबी दर कीवे वदा सकते या ते पेशन्ट जड़ा बेवलाद है उन्हों कीवे सिलेक्ट करना चाहिए कि यो केड़े हस्ताल जाए की एक्सपर्टाइज होनी चाहिए डॉक्टर दी ते केड़ी मशीनरी एक वदिया आईवी एफ फ्रीज कर साकते हैं सो जैडि बांच पंदी समस्य है ओढे विछ johnman विक फूह प्रोब्लम हो सकते हैं वैज विच प्रोलम हो सकते हैं husband which problem the main कारण होंद है कि शुक्रानू अधी कमी होना शुक्रानू निल होना या फिर husband wife दोनों है सब कुछ normal होंद है फिर भी pregnancy नहीं होंदी जड़े की 5% जोड़े एह होजे भी होंदे है जिनादे विच कोई भी कारण नहीं लब्या जान्दा और तर विच बांचपन दी समस्या दे कही कारण है जीवें की ट्यूबादा बांध होना ट्यूबल ब्लॉक होना एंडोमेट्रियोसिज होना अंडेदानिया दी रसॉलिया होनिया पॉलिसिस्टिक ओवेरियन डिजीज होना बच्चे दानी विच फाइब्रोएट्स होने या फिर सब कुछ जट ठीक है तावी pregnancy कई वर नहीं होंदी सो जद भी एक बांचपन पीड़े जोड़ा आंदा है उना दे डेटेल विच हस्पन वाइफ दे टेस्ट करने बहुत ज़रूरी होंदी है क्योंकि बिना टेस्ट से कोई भी ट्रीटमेंट जड़ा है ओ सक्सेस नहीं हो सकदा मैं पिछले 27 साला तो बांचपन दी समस्या वाले पेशेंट्स नूँ देख रही है ते पेशेंट्स इदा कई वर कहन दे है कि यसी टेस्ट ट्यूब बेबी कराना है या इकसी करानी है पर सब तो पहला है बहुत ज़रूरी है कि एक कपल नो इन्वेस्टिगेट किता प्रॉब्लम्स उन प्रॉब्लम्स दा हल करके फिर जड़ा है आप टेस्ट ट्यूब बेबी कर सकते हैं सब पहला तया जड़े पेशेंट्स आप बांचपन दी समस्या बहुत देर तो हो गई है उन्हां दी एज वाद रही है उन्हानों होर भी कोई ट्रीटमेंट तो सक्स द्रेस नी मिल या दूजा पेशेंट्स है जिना लेडी इस दी ट्यूब्स बंद हुन दिया है और ट्यूब्स नहीं खुल सक दिया ओनानु एंडोमेट्रियोस दी प्रॉब्लम है अंडे दानी दी समस्या है अंडा ठीक नहीं बंदा या अंडे बहुत कट बंदे यह या बच्चे दानी दी तैय जड़ी है ओ ठीक नहीं है एह हो जै केसिस वीच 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 आप टेस्ट्यूब्स बेबी कर देया आदमिया वेच जद शुक्रानों आदी बहुत जादा कमी हो जान दी है जड़े की शुक्रानों किसी हो टेकनीक नाल जिवे की आई ओ आई वाई टेकनीक देनाल जट सानु नहीं सक्सेस मिलदा तर टेस्ट्यूब्स बेबी दी लोड पैसक दिया आदमिया वी जड़ा में कारण है जदे कारण आपा आई वी एफ इकसी कर देया ओ है निल शुक्रानों जिना कपल्स देवेच शुक्रानों आदी समस्य है जिना मेल्स दे उदे टेस्टा तो बाद बच्चेदानी तियार करन तो बाद अपा एक लेडी नू इंजेक्शन शुरू कर देया जेड़े की इंजेक्शन पीरेट दे दूसरे दिन तो शुरू हो जान देया है लगबग 10 तो 12 दिन ना टीके चल देया है जद लेडी दे अंडे बन जान स्टार्ट होंदा है सो पेशन्स विच कई तार्णा कई मिस्कंसेप्शन उन दिया है कि जेड़े ओ टेस्ट्यूब दे प्रोसीजर है कि ना पेनफुल प्रोसीजर है उना दी लाइफ बिल्कुल खड़ता नी जाएगी स्टैंड स्टेल हो जाएगी ओ काम कर सक्दे नहीं क कर सकते हो नॉमल लाइफ लीड कर सकते है कि नहीं कर सकते सो बिल्कुल मिस्कंसेप्शन जै टेस्ट्यूब बेवी दे विच पेइनफुल प्रोसीजर नहीं होंदा अप पेशन उसे डेट कर देने हैं दस मिनट दा प्रोसीजर है अंडे कर दे जांदे है जद एक लेडी द अंदर प्रून रख्या जानदा है और बिना वेशी दे रख्या जानदा है और पेइनलेस प्रोसीजर है उदे विच कोई दर्ग नहीं होंदी ते प्रून रखवान तो बाद लेडी नू स्ट्रिक बेड्रेस ली लोड नहीं होंदी सिर्फ जेने नॉमल प्रिकॉशन जै उन्हानों ओ लेने चाहिए दे है सो एह है टेस्ट्यूब बेवी दा प्रोसीजर मैं हुन तो आनू अपनी लैब विच भी लेके जावांगी दिखावांगी कि यह प्रोसीजर्स की में किते जानदे है क्योंकि पेशन सुन्दा है कि मैं टेस्ट्यूब बेवी कराना है या कि मैं दर्वडा सकते हैं आपा उंहों मैं तो आनू इस वीडियो विच दिखावांगी कि साड़े हस्पिताल विच केडी नई टेकनीक से जिदे नाल आपा काम्याभी दर्व दा आसक दिया सो अपा गरल करांगे कि कि मैं टेस्ट्यू बेवी दा नॉर्मल स्क्सेस रेट पंदरा तो वी परसेंट है पर होन विज्यान नहीं तरक्की कर रही है थाड़े हस्पिताल विच सारी है मशीन उपलब्द है जिड़ा ने नाल अपा काम्याभी धर वदा सक देया अपा गल करांगे कि इक सी विदी की हुंदी है इक सी विदी टेस्ट्यूब बे भी तरह ही ह हुंदी है पेशन वास्तियों प्रोसीजर सेम हुंदा है पर एदे विच एक अंडे ते एक शुक्रानू दा मिलन माइक्रोस्कोप दे थल्ले किता जानदा है ए इस्पेशली ओह जे पेशेंट्स विच बहुत सक्सेस्फुल है जिना थे हस्बेंड दे विच बिलकुल निल लेजर हैचिंग प्लब्द है जिदे विच आपा एक प्रून दी परत जड़ी है छिल दिन दे है एह हो जे पेशेंट्स विच बहुत सक्सेस्फुल हुन दी है जिना दे बार बार टेस्ट्यू बेबी फेल हो गया जिना दा इंप्लांटेशन फेलिर है पेशन केंदा है कि मेरा सब कुछ ठीक हो गया टेस्ट्यू बेबी दा पर जेड़ा प्रून है और नहीं अटैच होया बच्चे दानी विच नहीं होया सो एदे विच आपा जड़ी परत उन्दी है जे ठिक होय तो उन्हों लेजर हैचिंग दे जरी है छिल दिता जानदा है ताकि यह सक्सेस एंक्रीस हो जाए उस्तों बाद आनता है साड़ी को जेड़े हैं अब्रियो मॉनिटरिंग सिस्टम क्योंकि जेड़े विच आप प्रून बच्चे नहीं बना सकते सिर्फ जेड़े टाइम नल ग्रो कर रहे है जेड़े वदिया ग्रो कर रहे है ओधे नल ही सक्सेस रेट व रख्या जानते हे तो एह टिक्णीक्स य्दे नाल आप आपा सारी चिछादा कामिया थे वदा सक देया नई मशीन आ गया जिननों आपका इकसी ते नहीं मशीन आपका इक स्पिंडल वुव्यू जिननूं के बैपा एक देक सख देया जान अपा स्पर्म इंजीक कर देया थे अवेलेबल है काई वार पेशेंट रहे फेवेश inland कराने और एक्स्टराप मुद्ब जन् सुटन धी जरूरत नियंए अब बूरीघ आल गया he ते उन्हों सेकेंड साइकल विच जेड़ा फाइनेंशल बर्डन पेंदा है जेड़े होर फिजिकल इमोशनल बर्डन है वो काट जानदा है पेशन दा ते उदे प्रून एक या दो साइकल वस्ते भी फ्रीज कर सकते हैं आपपा तो सुष्ट ओगे कि की खासिये ठाब्डर। विच में आपबून आ चल देया अपनी टेस्टल बबाट। य विच तो अंन्हों दिखाने कि की खासियत ऐस लिपार्टरी विच की एक्विफिकल प्रूम एंकी की साठे को एक्ष्पटाईज है जिदे न्रा अला पक टेस्ट बेवी दा काम्याबी दर वदा सक देया तुसी देखोगे कि यह लैब जेड़ी है सारी मॉडिलर आईवी एफ लैब है पंजाब दी है पैली मॉडिलर आईवी एफ लैब है उस्तो बाद इस लैब दा जेड़ा इन्वायरमेंट है ओ बिल्कुल जेदेव इच जीरो पार्ट है ओ बिल्कुल क्लीन उन्द है ताकि जेड़ा प्रून बढ़े ओदेविच कोई कंटैमिनेशन ना होए कोई फॉरन पार्टिकल्स ना होन कोई गैसेज वगेरा ना होन ते लिबाटरी दा जेड़ा वातावरन है ओ बिल्कुल सही रहे तो एक चीज पेशन नूँ बहुत जरूरी एस लेक करना कि जेड़ी ओले बाटरी वेच अपना टेस्ट यू बेवी दा प्रोसीजर करा रहे है ओ की यह ओदे विच की खासियत है हूं तो सी देखोगे जेड़ी है एक्विप्मेंट है एन्नों आपा स्पेशल माइक्रोस्कोप कहने है एस्टीरियो जूम माइक्रोस्कोप है ट्राइनोकिलर है उथे स्क्रीन ते नजर आंदे है एदे विच प्रून विग्यानिक जेड़ा है वो बैट के देखते है जेड़े अंडे है वो अल्ट्रसाउंद जरीए कड़ने जान दे है ते एथे ओ असेस किते जान दे है एदा जेड़ा टेंप्र प्रून है उख खताम ना होए प्रून जड़ा मेटीरियल एजनेटिक मीटीरियल ऐंड खराब ना हो जाए प्रून अरेस्ट ना होए ते गरो ना करें तो ऐस पैशल स्टेज है जेदे अ तेमप्रेचर अपा कॉंस्टें रखते है जड़ी मशीन देख रहे हो एँन उख कहना है जिदे विच प्रून वी घ्यानिक एक एक स्पर्म दा मिलन आई स्पव्चीन दे ठले करदा है तो जिडे पेशेन विच सपर्म दी समस्य है निल्ड शुक्रानुमेर या जिदे शुक्रानुमा दी मात्रा बहुत नोग सुने बेनेफिट ओ सकता है साधे हस्टाल विच नई मशीन एड हुई है जिन्नों अपा इकसी मशीन कहने है पर उदे नाल जैनेटिक, MCV है, स्पिंडल व्यू भी है जिदे विच बहुत वड़ी मैगनिफिकेशन हो सकती है एक एग ते एक स्पर्म दा सही सिलेक्शन किता जानदा है तुसी देख रहे हो इस एकसी मशीन दे नाल लेजर अटेश्ट है जिदे विच अपा लेजर हैचिंग कर देयां जिड़ी प्रून दी परत है वो पतली कीती जानदी है ताकि जिड़ा इंब्रियो है वो ग्रो कर सके अगे जाके जिड़ा की ब्लास्टोसिस कल्चर है तुसी स्क्रीन ते देख रहे हो कि यह ब्लास्टोसिस्ट है बहुत वदिया ब्लास्टोसिस्ट ग्रो होया है एदे वेचे लास्ट स्टेज है इस तो बाद जिड़ा है हैचिंग हो जानदी है सो अपा जेड़े भी प्रून बन देया है सब तो वो दिया ब्लास्टों से सिलेक कर देया है वो सिलेक करके फिर लेडी दे अंदर बच्चे दानी दे अंदर रख्या जाना है तुसी देख रहे हो है किन्ने सारे इंक्यूबेटर्स पाए है यह स्पेशल ट्राइगास इंक्यूबेटर्स है जिना दा की एंवायर्मेंट बिल्कुल लेडी दे बच्चे दानी वर्गा हुंदा है अहने मशीन जेडी है तुसी देख सकते हो एंब्रियो मॉनेटरिंग मशीन है तुसी देख सकते हो सानुपता लग रहे है कि ऑम ते किन्ने सेल डिवाइड अ कीवेसेल डिवाइड हो रहे हैं सेल इकवल है केडा प्रून जड़ा है वदिया सिलेक्ट किता जाएगा तुसी देख रहे हैं एक पूर लेडी दा डिवाइड कीवे कर रहे है Windows केड़े सेल ग्रो कर रहे हैं सो एस मिशीन देनालवी आपा काम्याबी दर जड़ाय को वदा सक देया हूं जड़ी है मशीनरी देख रहे हो एनु आपा एंब्रियो लोडिंग स्टेशन कहने है आज एंब्रियो कैथेटर है तुसी देख सक देओ किना पतला है बाल वर्गेदी थिकनेस है बिल्कुल पेइ नाली जड़ा कम रहा है उदे विच अपा एंब्रियो ट्रांसफर कर देया हूं तुसी देख सक देओ कि एक क्रायो फ्रीजिंग यूनिट है एदे विच जड़े पेशेंट दे एक्स्ट्रा प्रून बाद जान देया है ओ फ्रीज किते जान देया है ताकि उनानों अपा दुआरा पेशेंट वास्ते यूज कर सकी है पेशेंट अगर सेकिंड बेबी चान दे तो सेकिंड बेबी जड़े फर्स साइकल कामया बोजान देया है एप प्रून दो साल चार साल तक अपा फ्रीज करके रख सक देया है सो हुन तुसी देख्या इस वीडियो विच की टे पेशेंट नू पता होना चाहिए उन्हों डॉक्टर दी एक्सपरटाइस बारे पता होना चाहिए उकी निसाला तो है काम कर रहे है केडी एक्विपमेंट है जिदेना लापा कामया भी दर वदा सक देया सो एंडिमिच में यह कहना चाहूंगी कि कोई वी निससंतान जोड दो को को